Guys, welcome to Knowledge Treasure Hunters. हम taylor की टेक्निक्स को पढ़ रहे थे जो उन्होंने SCIENTIFIC TECHNIQUES हमें प्रोवाइड की हैं, जिसमें हमने दो टेक्निक को कल ही पढ़ लिया है और आज हम पढ़ते हैं FATIGUE STUDY को। गाइस, FATIGUE STUDY को पढ़ने से पहले हमें तो पहले ये मालूम होना चाहिए फैटीग मीन्स क्या होता है। तो फैटीग का मतलब होता है थकावट। तो taylor ने बोला है कि आपको क्या करना है, आपको अपने जो मैन है, आपकी जो लेबर है, आपको ये देखना है कि आपकी लेबर कितने टाइम पे थक जाती है। ये जो आप अपने लेबर की थकावट को पढ़ रहे हो वही स्टडी आपकी क्या रहती है, FATIGUE STUDY रहती है। अब जो आपको क्यों पढ़ना है कि आपके लेबर थक रहे हैं या नहीं थक रहे हैं, आपको क्या मतलब है? तो आपको मतलब है क्यों? क्योंकि आपकी जो भी लेबर है वही आपकी सबसे बड़ी संपत्ति है, राइट। अगर लेबर आपका अच्छे से काम कर रहा है, लेबर बहुत इफ़िशिएंटली काम कर रहा है, तभी क्या रहेगा, आपकी कंपनी को सक्सेस मिल सकती है, आपकी कंपनी ग्रो करेगी। अदरवाइज़ क्या होगा, अगर लेबर आपका थका हुआ है तो आपकी कंपनी भी थकी हुई है, आप ऐसा मान सकते हो। तो अब ये बात कही है taylor ने कि FATIGUE STUDY आखिर हम क्यों करें, ठीक है। FATIGUE STUDY का मतलब पता है कि हमें क्या करना है, इसमें थकान को पढ़ना है कि हमारे ये, हमें ये देखना है कि हमारी लेबर कब थक जाती है, ये हमें देखना है। लेकिन हम ऐसा क्यों कर रहे हैं, अब इस क्यों का आंसर दिया है taylor ने। उन्होंने बोला है कि आपको FATIGUE STUDY इसलिए करनी है क्योंकि सबसे पहले आपको पता करना है कि कितने बार आपके जो, अ, लेबर है वो थक जा रही है, तो उनको हमें क्या करना पड़ेगा, रेस्ट देना पड़ेगा। तो कितनी बार हम उनको रेस्ट दें ये हमें पता करना है, क्योंकि वो है इंसान, ठीक है। अब जब लेबर इंसान है, वो थक रही है, तो हमें क्या करना पड़ेगा, रेस्ट देना पड़ेगा। हमें खुद पर ही देख सकते हैं कि हम थकते हैं तो क्या करना पड़ता है, रेस्ट करना पड़ता है। थोड़ी देर रेस्ट करने के बाद हम फिर से एनर्जी मिल जाती है हमें और हम फिर से अपना काम कंटिन्यू कर सकते हैं। तो ऐसा ही हम अपने लेबर के साथ भी करेंगे। तो हमें देखना पड़ेगा कि उनको कितनी बार हमें इंटरवल देना है, रेस्ट देना है। सेकंड is कि कितनी देर तक रेस्ट देना है। क्या ऐसा करना है कि सुबह 10 बजे अगर वो काम कर रहे हैं तो 11 बजे से शाम के 4 बजे तक रेस्ट ही दे दो, ऐसा नहीं करना है। कितनी देर तक रेस्ट करना है तो ये हमें इससे पता चल जाएगा। Next is number of intervals, ठीक है, कि कितने हमें रेस्ट के इंटरवल देने हैं। तो फ्रीक्वेंसी पता करनी है हमको यहाँ पर, ड्यूरेशन कितनी देर तक देना है और कितनी बार देना है। ये जो हमें रेस्ट देना है, रेस्ट के इंटरवल्स हम देते हैं तो वो क्यों दे रहे हैं, ठीक है, वो कितनी बार देना है, कैसे देना है, ये सब हम इस FATIGUE STUDY से पता कर सकते हैं। तो इस रेस्ट इंटरवल को फ-, रेस्ट इंटरवल के बारे में पता करने के लिए FATIGUE STUDY की जाती है। अब ये क्यों हुआ, ये कंसेप्ट क्यों आया? तो ये इसलिए आया है क्योंकि हर पर्सन, हर ह्यूमन बीइंग क्या है, जब वो बहुत देर तक काम करेगा तो ये तो नेचुरल चीज़ है कि वो थक जाएगा। अब हम ही देख लो, अगर, अगर हम पढ़ते रहें पढ़ते रहें पढ़ते रहें, सुबह से शुरू कर जाएं और बिल्कुल रेस्ट बीच में ना लें, तो एक पॉइंट ऐसा आता है कि अब हमें वो जो भी हम पढ़ रहे हैं कुछ समझ में ही नहीं आता है। बस हम देख रहे हैं, पढ़ रहे हैं, लेकिन हमें हमारे हम उसको ग्रास्प नहीं कर पा रहे कि क्या बोल रहा है। सिंपल चीज़ भी हम कैच नहीं कर पा रहे हैं, जस्ट because हम इतने ज़्यादा थक चुके हैं, हमारा दिमाग थक चुका है कि हमें कुछ समझ नहीं आ रहा क्या पढ़ रहे हैं।
हमें पता है कि हमें पढ़ना है, हम पढ़ रहे हैं, लेकिन कुछ समझ में नहीं आ रहा है। क्यों? क्योंकि बीच में एक रेस्ट नहीं लिया है, तो हमें अब कुछ समझ नहीं आ रहा, दिमाग थक चुका है। ऐसे ही पर्सन कोई भी हो, चाहे हमारा लेबर हो, चाहे हम खुद हो, तो कोई भी पर्सन है, अगर वो लॉन्ग टाइम तक बिना रेस्ट करे काम करेगा तो एक पॉइंट ऐसा आएगा कि वो काम अपना एफिशिएंटली नहीं कर सकता है। इसीलिए उसको चाहिए होता है बीच में एक रेस्ट इंटरवल। तो हम क्या करते हैं, उसको एक रेस्ट इंटरवल देते हैं। जैसे कि स्कूल में भी हम देख सकते हैं, अगर हम स्कूल में पढ़ते जाएँ पढ़ते हैं, बीच में हमारा लंच ब्रेक ना हो या फिर कोई भी इंटरवल ना हो, तो क्या होगा, हमें कुछ समझ में ही नहीं आएगा। हम इतना पढ़ते हैं इंटरवल, हम अपना इतना पढ़ते हैं, चार से छः घंटे तक स्कूल में पढ़ते हैं, तो क्या होता है, बीच में इंटरवल मिलते हैं। अब वो इंटरवल कैसे होते हैं, सपोज करो जो हमारा पीरियड ओवर होता है, एक टीचर जाता है तो दूसरे को आने में टाइम लगता है, उस बीच में हमें एक इंटरवल मिल जाता है। नेक्स्ट इज लंच ब्रेक मिलते हैं। तो ये क्या होता है, बीच बीच में जो हमें इंटरप्शन मिल रही है वही हमारा इंटरवल होता है। उसी बीच में हमारा माइंड जो है वो खुद को फ्रेश कर लेता है। अब सपोज करो सुबह से एक टीचर आ जाए, पूरे आठ घंटे वही पढ़ाता रहे, तो क्या होगा, हम दो घंटे भी ढंग से नहीं पढ़ पाएंगे। तो इसीलिए ये taylor ने ही ये बोला है कि आपको क्या करना है, इंटरवल प्रोवाइड करने हैं। और ये हर जगह अप्लाई होता है। जैसे हमारे स्कूल में देख सकते हो आप कितने सिस्टमेटिकली इस कंसेप्ट को यूज़ किया गया है कि टीचर आ रहे हैं, टीचर जा रहे हैं, बीच में इंटरवल मिल गया, फिर बाद में जब मेजर इंटरवल मिलता है, जब हमें लंच ब्रेक मिलता है, तो इससे क्या होता है कि हम खुद को रिचार्ज कर सकते हैं। तो ये जो टेक्निक है हर जगह यूज़ हो रही है। अब ये हमें पता चल चुका है कि हमें थकान देखना है कि भैया हमारे जो लेबर कब थक रहे हैं, उनको इंटरवल देना है, वो इम्पोर्टेंट भी देना, ये सब पता है। लेकिन हम कैसे देंगे, हमें पता है कि देना है, पर क्यों ये भी पता है, पर कैसे ये नहीं पता। तो हमें अभी ये देखना है कि हम कैसे दे सकते हैं अपने लेबर को एक रेस्ट इंटरवल। और लेबर के साथ साथ ही हम खुद पर भी अप्लाई कर सकते हैं कि हम खुद को कब देंगे रेस्ट इंटरवल और कितने पीरियड के लिए हमें रेस्ट करना चाहिए पढ़ते टाइम, राइट। तो सबसे पहले क्या करना है, इसके लिए हमें एक एवरेज जो वर्कर है वो जब काम करे तब हमें उसको ऑब्जर्व करना है। ऑब्जर्व क्या करेंगे, हमें देखना है कि वो कब कब थक रहा है। तो हमें नोट डाउन कर लेना है कि कब वो थकता है। ठीक है, अब वो थक गया, हमने ऑब्जर्व कर लिया, ये भी लिख लिया कि कब वो थका है। अब हमें देखना है कि उसकी जो एफिशिएंसी लेवल जो है कब कम होती जा रही है। थकने का मतलब क्या है, क्या हम उससे पूछेंगे कि आप थक गए कि नहीं? नहीं, हम सीधे ऑब्जर्व करेंगे कि कब उसका जो काम है वो बेकार होता जा रहा है, कब उसकी एफिशिएंसी ख़त्म हो रही है, डिक्रीज़ हो रही है। ठीक है, जब उसकी एफिशिएंसी डिक्रीज़ होना स्टार्ट हो जाए, आप क्या करो, सीधे उसको एक ब्रेक दे दो। उससे बोलो ठीक है अब आप थोड़ा ब्रेक ले लो, आपका ये इंटरवल है। अब देख लो, जब उसको इंटरवल दिया, अब आपको क्या करना है, अब आपको ऑब्जर्व करना है कि कब वो फिर से फ्रेश फील कर रहा है, कब से उसको एनर्जी फील हो रही है। जब उसके पास एनर्जी फिर आ गई है, वो काम करने के लिए फिर से तैयार हो गया है, उस टाइम को फिर से नोट कर लेना है। अब हमें क्या करना है कि हमने नोट कर लिया कि कब वो थका, फिर कितनी देर बाद उसकी एनर्जी फिर से वापस आई। तो जो जिस देर बाद उसकी एनर्जी वापस आई है वही हमारा क्या होगा, रेस्ट इंटरवल होगा। सपोज़ करो हमने क्या करा, हमारा जो वर्कर है उसने क्या करा, तीन बजे तक काम किया है, थ्री पी एम तक काम किया है। उसके बाद में दस बजे से काम किया, दस ए एम से उसने तीन पी एम तक काम किया। काम करते करते अब उसकी इफिशिएंसी यहाँ पर ख़त्म हो गई। अब वो जो है काम बहुत धीरे धीरे कर रहा है, बेमन से कर रहा है और काम उसके ख़राब भी होने लगे हैं, इफिशिएंसी ख़त्म हो गई। हमने क्या किया, हमने कहा कि ठीक है आप यहाँ पर क्या कर लो, ब्रेक ले लो। उसने क्या किया, ब्रेक ले लिया। अब हमने देखा कि जैसे ही तीन पंद्रह हुए, तीन पंद्रह जैसे ही हुए हैं उसकी एनर्जी वापस आने लगी है, वो फ्रेश फील कर रहा है, एनर्जेटिक फील कर रहा है। हमने क्या करा, ये जो पंद्रह मिनट थे ये फिफ्टीन मिनट्स क्या हो गए। अब हमने जब ये नोट कर लिया कि उसकी यहाँ पर एनर्जी वापस आ गई, यहाँ पर एनर्जी क्या थी, यहाँ पर एनर्जी डाउन थी, यहाँ पर एनर्जी क्या हो गई है, अप हो गई है। तो जहाँ पर ये एनर्जी डाउन से अप हो रही है वो जितना टाइम उसको लगा वही होगा आपका टाइम रेस्ट इंटरवल। कितने टाइम के लिए आपको करना है रेस्ट इंटरवल, वो होगा आपका पंद्रह मिनट। ये हमने कैसे देखा कि जब उसकी एनर्जी डाउन से अप हो गई तो किस टाइम में उसकी एनर्जी डाउन से अप हो रही है, that is the rest interval. तो ये रेस्ट इंटरवल का जो टाइम है, कितनी बार आपको दिन में उसको इंटरवल देना है, ये सब हमने पता किया है बाय FATIGUE study. और ये FATIGUE study किसने हमें प्रोवाइड की है, taylor ने प्रोवाइड की है। तो इसी के साथ में हमारी ये जो टेक्निक है ये कंप्लीट होती है। नेक्स्ट टेक्निक को हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। Till then keep your knowledge treasure hunting on.